परीक्षा संबंधी महत्वपूर्ण निर्देशों में परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार की होगी और परीक्षा कक्ष में परीक्षार्थियों को क्वेश्चन बुकलेट के साथ ही एक उत्तर पत्रक भी दिया जाएगा। इसके एक और आवश्यक जानकारी अंकित होगी और दूसरी ओर क्रम में प्रश्नों के उत्तर के विकल्प अंकित होंगे। उत्तर पत्रक ओएमआर सीट को कंप्यूटर द्वारा जांचा जाएगा, अतः उत्तर पत्रक को सही गैस से भरने और उत्तर अंकित करने के लिए उत्तर पत्रक पर दिए गए निर्देशों का ध्यानपूर्वक पढ़ लेवें। उत्तर पत्रक को सावधानी से काम में ले। यदि वह कटा फटा मुड़ा सिकुड़न भरा हो तो तुरंत प्रश्न पुस्तिका के साथ बदला लें। उत्तर पत्रक की वांती जानकारी अथवा प्रश्नों के सही तरीके से अंकित नहीं होंगे तो उसकी जांच नहीं की जा सकेगी, जिसके लिए परीक्षार्थी स्वयं जिम्मेदार होगा। अतः उत्तर पत्रक की प्रविष्टियाँ ध्यानपूर्वक एवं सही तरीके से करें और उत्तर पत्रक को गंदा नहीं होने दें। बाल पॉइंट पेन का उपयोग करें। उत्तर पत्रकों की भांति सूचनाओं के कॉलम भरने, उत्तर अंकित करने के लिए काले या नीले बाल पॉइंट पेन का उपयोग करना होगा। अतः परीक्षार्थी परीक्षा के समय बाल पॉइंट पेन लाना न भूलें। उत्तर पत्रक कैसे भरें, इसके लिए उत्तर पत्रक के जो मुख्य प्रश्न पर अनुक्रमांक लिखना है, प्रश्न पुस्तिका का नाम, नंबर, हस्ताक्षर बाल पॉइंट पेन से भरें। उत्तर पत्रक के पी के भाग में चौकोर खाने में केंद्र संख्या, रोल नंबर, प्रश्न पत्र का नंबर बाल पॉइंट पेन से भरना है। तथा खंड द में हिंदी तथा अंग्रेजी के विकल्प संबंधी सूचनाएं भी काले या नीले बाल पॉइंट पेन से ही भरनी है। इसी प्रकार मुख्य प्रश्न के पी भाग में उत्तर अंकित करने हेतु बने गोलों में भी काले, नीले बाल पॉइंट पेन तथा गोले काले, नीले बाल पॉइंट पेन से ही भरने हैं। गोलों को उत्तर पत्रक में दिए गए अनुदेश के अनुसार नीले बाल पॉइंट पेन से गहरे निशान से भरें और कंप्यूटर द्वारा जांच नहीं की जा सकेगी, इसके लिए परीक्षार्थी स्वयं जिम्मेदार होंगे। प्रश्न पत्र दोनों प्रवेश परीक्षाओं के प्रश्न पत्र चार खंडों में विभाजित है। कुल प्रश्नों की संख्या 200 है। सभी प्रश्न बहुविकल्पीय हैं। सभी प्रश्नों के अंक समान हैं और प्रत्येक अंक जो है तीन अंक का है और किसी भी प्रकार का ऋणात्मक अंकन नहीं होगा। प्रश्न पत्र की संरचना निम्न प्रकार से होएगी।
ए बे सहदय क्वेश्चन पेपर में चार भाग है। ए खंड मानसिक योग्यता का, बे शिक्षण अभिरक्ता का और से सामान्य जानकारी का, दे हिंदी या अंग्रेजी का है। प्रत्येक में पचास पचास प्रश्न होंगे और अंकों की संख्या प्रत्येक में 150 का पूर्णांक होगा। मार्किंग, परीक्षार्थी को प्रश्न पूरा पढ़ लेने और ये निर्णय कर लेने के बाद कि दिए गए उत्तरों में से कौन सा सही है, चुने गए उत्तर से संबंधित गोले के उत्तर में काले नीले बाल पॉइंट पेन से सही प्रकार से पूरा भर देना चाहिए ताकि चुने गए उत्तर का पता चल सके। उदाहरण के लिए अगर उसने किसी को सही उत्तर के रूप में चुन लिया है तो उत्तर पत्रक संख्या के आगे जिस गोले में छपा है उस गोले को काले नीले बाल पॉइंट पेन से भर देना चाहिए। एक प्रश्न के उत्तर के लिए एक से अधिक गोले भरने पर उसे गलत माना जाएगा और प्रत्येक सही उत्तर के लिए अधिकतम तीन अंक दिए जाएंगे। उत्तर पत्रक में परीक्षार्थी प्रश्नों के उत्तर से संबंधित गोले को सोच समझकर सही ढंग से भरें। प्रश्न पत्र के खंड ब सेक्शन बी के उत्तरों का मूल्यांकन तीन से जीरो अंकों की स्केल पर होगा, अर्थात प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए तीन, दो, एक और जीरो अंक होंगे। सामान्य निर्देश में परीक्षार्थी को परीक्षा में बैठने से पहले ये सुनिश्चित करना है कि वह नियमानुसार शैक्षणिक योग्यता व पात्रता की अन्य शर्तें पूरी करता है। इस परीक्षा हेतु अपात्र पाए जाने की स्थिति में उसकी अभ्यर्थिता परीक्षा उत्तीर्ण करने और चयन होने के उपरांत भी समन्वयक पीटीईटी 2020 द्वारा रद्द की जा सकेगी। परीक्षा केंद्र परिवर्तन का कोई अनुरोध स्वीकार नहीं किया जाएगा। किसी भी कारणवश, चाहे अस्वस्थता के कारण परीक्षा में अनुपस्थित रहने की स्थिति में परीक्षा शुल्क नहीं लौटाया जाएगा, नहीं भविष्य में ली जाने वाली किसी परीक्षा के लिए सुरक्षित रखा जाएगा। परीक्षार्थी को केंद्राधीक्षक द्वारा दिए गए निर्देशों की पालना अनिवार्य करनी होगी और ऐसा न करने पर परीक्षा केंद्र पर अनुचित व्यवहार करने पर उसे परीक्षा से निष्कासित करने अथवा अन्य किसी भी प्रकार का दंड नियमानुसार दिया जाएगा। राजकीय डूंगर महाविद्यालय बीकानेर से PTT pre BA BEd BSc BEd परीक्षा 2020 यह कक्ष में बैठक व्यवस्था का अनुपस्थिति पत्रक है, जो कि इसमें सबसे पहले वाले कॉलम में आपको केंद्र का संकेतांक भरना है, फिर केंद्र का नाम भरना है और कक्ष संख्या भरनी है। कक्ष बैठक व्यवस्था का अनुपस्थिति पत्रक है। इसमें परीक्षा में प्रविष्ट होने वाले परीक्षार्थियों की कुल संख्या, फिर उनका रोल नंबर अनुक्रमांक रोल नंबर से तक भरना है, उपस्थित और अनुपस्थित की संख्या भरनी है। इसी तरह प्रकार प्रश्न पत्र पुस्तिकाओं की संख्या जो कमरे में प्राप्त हुई है उनको भरनी है, प्रयुक्त उत्तर पुस्तिकाओं को प्रयुक्त पुस्तिकाओं की संख्या भरनी है और आगे वाले कॉलम में अनुपयुक्त की संख्या भरनी है। दोषयुक्त यदि कोई पुस्तिकाएं पाई जाती है तो उनकी संख्या इस कॉलम में भरनी है। नीचे वाले कॉलम में इधर रोल नंबर भरना है, इधर बुकलेट प्रश्न पुस्तिका का क्रमांक भरना है, इसमें अनुक्रमांक भरना है, फिर प्रश्न पुस्तिका का क्रमांक भरना है और ये अनुक्रमांक का वाला कॉलम है, प्रश्न पुस्तिका का क्रमांक, अनुक्रमांक, प्रश्न पुस्तिका का क्रमांक, इस तरह से कॉलम में सारी स्थिति आपके सामने स्पष्ट है। प्रत्येक कॉलम में चाहिए गई या वांछित जो जानकारी है यह वीक्षक महोदय के द्वारा भरी जानी है। इसके पश्चात नीचे वाले कॉलम में वीक्षक के हस्ताक्षर करने हैं, वीक्षक का पूरा नाम लिखना है। यदि दो वीक्षक है तो दूसरे वीक्षक का यहाँ हस्ताक्षर और उसके नीचे उसका नाम लिखना है। ये चार्ट ये दर्शाता है कि परीक्षार्थी वीक्षक की तरफ देखते हुए बैठे हैं। अनुक्रमांक का अंकन आगे से पीछे की ओर, इसी क्रम में प्रश्न पुस्तिका का भी वितरण किया जाएगा। कक्ष में वास्तविक कॉलम पंक्तियों की संख्या कक्ष की क्षमता के अनुसार घटाई या बढ़ाई जा सकती है, लेकिन एक पंक्ति में छः या दस या चौदह परीक्षार्थी बैठाने की व्यवस्था करनी है। परीक्षार्थी के अनुक्रमांक और उपलब्ध कराई गई प्रश्न पत्र पुस्तिका के नामांक की प्रविष्टि इन ब्लॉकों में दर्शाए गए अनुसार करनी है। अनुपस्थित रह गए परीक्षार्थियों की कॉलम को इस प्रकार से क्रॉस के द्वारा दर्शाना करना है और उसके नीचे केंद्राध्यक्ष के हस्ताक्षर होने हैं। समेकित अनुपस्थिति पत्रक है। इस समेकित अनुपस्थिति पत्रक में केंद्र का संकेतांक भरना है, केंद्र का नाम भरना है, कक्ष संख्या, कक्ष में पंजीकृत कुल छात्रों की संख्या, उपस्थित और अनुपस्थित के कॉलम है। जो अनुपस्थित छात्र रहते हैं उन अनुपस्थित छात्रों के रोल नंबर इस कॉलम में भरना है। ये कॉलम दिए गए हैं आपको नीचे इसके लिए। उपरोक्त में ली गई उत्तर पत्रक सीट के पैकेट में इस प्रपत्र की एक प्रति रखी जानी है। ओएमआर सीट के साथ किसी एक कॉपी जाएगी, इसलिए इसको ध्यानपूर्वक से भरें। पीटीईटी एवं pre BA BEd BSc BEd की परीक्षा 2020 में प्रश्न पत्र पुस्तिकाओं का समेकित हिसाब का प्रपत्र है। इधर केंद्र के संकेतांक और केंद्र का नाम भरना है। हाँ, केंद्र का संकेतांक भरना है, केंद्र का नाम भरना है, परीक्षा का दिन और दिनांक भरना है। ये 16 सितंबर भरना है यहाँ पे, और टाइम जिस पारी में आपका परीक्षा है 9 से 12 या 3 से 6 भरना है। परीक्षा कक्ष में बैठे हुए परीक्षा की कक्ष की संख्या, कक्ष में आवंटित परीक्षार्थियों की संख्या, प्रविष्ट हुए परीक्षार्थियों की संख्या, अनुपस्थित परीक्षार्थियों की संख्या, कक्षा कक्ष में प्रश्न पत्र पुस्तिकाओं की संख्या, उपयोग में ली गई प्रश्न पत्र पुस्तिकाओं की संख्या, उपयोग में नहीं ली गई प्रश्न पुस्तिकाओं की संख्या और खराब प्रश्न पत्र पुस्तिकाओं की संख्या, क्रम संख्या छः, सात और आठ, ये छः, सात और आठ उपयोग में ली गई, उपयोग में नहीं लगी और खराब प्रश्न पत्रों की संख्याओं का योग कॉलम संख्या नौ में भरना है और दस में कोई टिप्पणी हो तो उसको अंकित करना है। नीचे पूरे वापस कक्ष में प्राप्त हुई कुल की संख्या, प्रयुक्त की संख्या और अप्रयुक्त की संख्या केंद्राधीक्षक के या नीचे हस्ताक्षर करना है और सामग्री प्राप्तकर्ता के हस्ताक्षर इधर करने हैं। उत्तर पत्रिकाओं का समेकित हिसाब, इसमें भी इसी प्रकार केंद्र का संकेतांक भरना है, केंद्र का नाम भरना है, परीक्षा का दिन और दिनांक दोनों भरना है, समय भरना है, परीक्षा की कक्ष संख्या भरनी है, प्रविष्ट होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या, परीक्षा कक्ष में उत्तर पत्रकों की संख्या, उपयोग में लिए गए उत्तर पत्रों की संख्या, बिना उपयोग में लिए गए उत्तर पत्रकों की संख्या और क्रम संख्या चार उपयोग में लिए गए और बिना उपयोग में लिए गए उत्तर पत्रकों का योग छठे कॉलम में भरना है और लास्ट में कोई विवरण हो तो भरना है। इसी प्रकार इसके नीचे भी वाले कॉलम में कुल संख्या भरनी है, फिर प्रयोग में ली गई संख्या और बिना प्रयोग में ली गई संख्या केंद्र अधीक्षक के साइन के होंगे और इधर सामग्री प्राप्तकर्ता के हस्ताक्षर होंगे। ये ड्यूटी चार्ट का टेबल है। ड्यूटी चार्ट के टेबल में केंद्र के संकेतांक भरने हैं, केंद्र का नाम, परीक्षा का दिन, दिनांक, समय, पंजीकृत परीक्षार्थियों की संख्या, प्रविष्ट हुए परीक्षार्थियों की संख्या, PTET pre B A B Ed B S C B Ed परीक्षा 2020 जो कि दिनांक 16 सितंबर 2020 को आयोजित हो रही है, उसके संबंध में जिन अभ्यर्थियों की सेवा ली गई है उनका विवरण इस क्रम में हो कि श्रेणी में केंद्राधीक्षक, अतिरिक्त केंद्राधीक्षक, सुपरवाइजर, वीक्षक, तृतीय श्रेणी कर्मचारी, दफ्तरी और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी का विवरण इस प्रपत्र में भरना है। इस प्रपत्र को भरने के लिए पहले कॉलम में क्रम संख्या लिखनी है और व्यक्ति का नाम, फिर उसके आगे पद का नाम, केंद्राधीक्षक है तो केंद्राधीक्षक, अतिरिक्त केंद्राधीक्षक है तो अतिरिक्त केंद्राधीक्षक, सुपरवाइजर, वीक्षक, जिस पद पे वो कार्यरत है वो लिखना है। आगे कक्ष संख्या लिखनी है और कक्ष में बैठे हुए परीक्षार्थियों की संख्या। उसके पश्चात भुगतान के लिए निर्धारित जो उसकी ड्यूटियाँ निर्धारित की गई उनकी संख्या लिखनी है। नीचे केंद्राधीक्षक का हस्ताक्षर होंगे और उसकी सील लगेगी। पारिश्रमिक बिल या वाउचर का ये चार्ट है। इस चार्ट में भी केंद्र का संकेतांक, केंद्र का नाम, परीक्षा दिन दिनांक, समय, पंजीकृत परीक्षार्थियों की संख्या, प्रविष्ट होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या लिखनी है। समन्वयक पीटीईटी एवं pre B A B Ed B S C B Ed परीक्षा 2020 की तरफ से निम्न अधिकारियों, मंत्रालय कर्मचारियों और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी जिन्हें PTET, pre BA BEd, BSc BEd परीक्षा के संचालन के लिए दिनांक 16 सितंबर 2020 बुधवार को ड्यूटी पर पारिश्रमिक का भुगतान किया गया है, उसका ये कॉलम है। पहले में क्रम संख्या, दूसरे में व्यक्ति का नाम, ड्यूटी का प्रकार, ड्यूटीज़ की संख्या, दर, राशि और भुगतान प्राप्तकर्ता के हस्ताक्षर इसमें अंकित करने हैं। केंद्राधीक्षक के हस्ताक्षर नीचे सील के साथ में होंगे। परीक्षा केंद्रों पर पारिश्रमिक दर, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। परीक्षा केंद्र पर कार्यरत जो केंद्राधीक्षक है उसकी निर्धारित कार्मिक एक ड्यूटी, उसका मानदेय है तीन सौ रुपये और यात्रा साधन के लिए सौ रुपया। प्रति कार्मिक में दिनों की संख्या तीन और कुल रुपये प्रति कार्मिक एक पारी में बारह सौ रुपये और कुल रुपये प्रति कार्मिक यदि दो पारी में है तो उसको सोलह सौ रुपये हैं। अतिरिक्त केंद्राधीक्षक, वैसे तो हमारे किसी भी केंद्र पर अतिरिक्त केंद्राधीक्षक नहीं लगाया गया है, लेकिन उसकी दर दो सौ पचास रुपये के हिसाब से तीन दिन और सौ रुपये कन्वेंस के हिसाब से जोड़कर एक हज़ार पचास रुपये और कुल चौदह सौ रुपये होते हैं। वीक्षकों की संख्या चौबीस परीक्षार्थी यदि बैठते हैं तो दो होगी, उन्हें दो सौ पच्चीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से और सौ रुपया कन्वेंस के हिसाब से जोड़ करके दो दिन का इनको मिलेगा, मीटिंग वाले दिन का और दोनों का, इसलिए छः सौ पचास रुपये यदि एक पारी में कार्यरत है तो, और दो पारी में कार्यरत होता है तो नौ सौ पचहत्तर रुपये। आपसे निवेदन है कि सभी वीक्षकों की या ज़्यादातर वीक्षकों की दोनों ही पारियों में ड्यूटी लगाएँ और उनका भुगतान नौ सौ पचहत्तर के हिसाब से किया जाए, न कि एक ही वीक्ष पारी में साढ़े छः सौ रुपये की ड्यूटी लगा करके उनको फ्री कर दिया जाए। सुपरवाइजर चार कक्ष पर एक लगेगा, जिस दो सौ पच्चीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से सौ रुपये कन्वेंस के, इन्हों को भी दो दिन का भुगतान होएगा, इसलिए साढ़े छः सौ रुपये सुपरवाइज़र को मिलेंगे एक पारी के लिए और दो पारी में कार्यरत है तो नौ सौ पचहत्तर रुपये है। फ्लाइंग स्क्वाड में पाँच सौ चार तक दो लगेंगे और दो सौ पच्चीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से सौ रुपये कन्वेंस है और दो कार्मिक के दिनों के लिए लगेंगे, इसलिए छः सौ पचास रुपये और नौ सौ पचहत्तर रुपये इनको भी लगेंगे। लेकिन हमारे यहाँ ज़िले में किसी भी फ्लाइंग स्क्वाड की नियुक्ति नहीं की गई है। फ्लाइंग स्क्वाड जो दो दल बने हैं, सतर्कता दल, वो श्रीमान जिला कलेक्टर महोदय के द्वारा बने हैं, तो उसका जो है भुगतान आपके उसमें आता है तो आपको करना है, नहीं तो वहीं से होएगा। इसलिए आपको फ्लाइंग पर किसी को नियुक्त नहीं करना है। मंत्रालय कर्मचारी 504 तक तीन लगेंगे, इनको एक सौ पच्चीस रुपये के हिसाब से और पचहत्तर रुपये कन्वेंस के हिसाब से तीन दिन की तैयारी के हिसाब मिलेंगे और ये छः सौ रुपये कुल होएँगे, कुल मिलाकर के दोनों पारियों में है तो आठ सौ पच्चीस रुपये। दफ्तरी को साढ़े सात सौ रुपये, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी को साढ़े छः सौ पचास रुपये, और पुलिसकर्मी इस बार अपने केंद्र पर लगेगा, उसका भुगतान भी शायद केंद्राधीक्षक को ही किया जाना है। और प्रत्येक पुलिसकर्मी जो होगा, एक महिला और एक पुरुष होएगा, और प्रति पारी के लिए उसको दो सौ रुपया और कुल दोनों पारियों में कार्यरत है तो चार सौ रुपया। अतिरिक्त केंद्राधीक्षक की नियुक्ति परीक्षार्थियों की संख्या 500 या इससे अधिक होने पर की जा सकेगी, इसलिए हमारे यहाँ कोई भी केंद्राधीक्षक शायद नियुक्त नहीं है। इसमें कक्ष संख्या चार से भाग देने पर दो या तीन शेष रहती है तो सुपरवाइजर की नियुक्ति भी की जा सकती है। प्रत्येक पंजीकृत परीक्षार्थी भवन में फर्नीचर, बिजली, पानी के बाद में दस रुपये उसको दे होंगे। प्रत्येक पंजीकृत परीक्षार्थी पर दो रुपये कंटिजेंसी के रूप में दे जाएँगे। ये राशि स्टेशनरी, पैकिंग सामान, बैठक व्यवस्था, बर्फ आदि के मद में दे होगी। कुल वीक्षकों की संख्या परीक्षार्थियों की संख्या के अनुपात से अधिक नहीं होनी चाहिए। उदाहरण के लिए यदि परीक्षार्थियों की संख्या 504 है तो वीक्षकों की अधिकतम संख्या 504 बटा हुआ बारह, पाँच सौ चार बटा हुआ चौबीस multiplied by two is equal to forty two होएगी। फ्लाइंग 504 पर प्रत्येक 504 पर एक अतिरिक्त नियुक्त किया जाएगा, हमें फ्लाइंग नियुक्त नहीं करनी है। मंत्रालय कर्मचारी 504 के ऊपर प्रत्येक 504 पर एक अतिरिक्त नियुक्त किया जाएगा। प्रत्येक 504 परीक्षार्थियों पर एक अतिरिक्त चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी नियमों में निर्धारित संख्या के अतिरिक्त नियुक्त किया जा सकता है, लेकिन चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की अधिकतम संख्या 20 तक सीमित होगी। नेत्रहीन परीक्षार्थियों की परीक्षा लेने के लिए वीक्षक को कोई अतिरिक्त मानदेय नहीं देय होएगा, यह आप नोट कर लें, मैं कल इन्होंने डाला था। इसलिए नेत्रहीन जो कर्मचारी परीक्षार्थी यदि आता है तो उसके लिए वीक्षक लगेगा, उसको अतिरिक्त मानदेय नहीं मिलेगा। उपयुक्त मदों के अतिरिक्त यदि कोई व्यय का भुगतान नहीं किया जा सकेगा। केंद्राधीक्षक उनको पहले दी गई अग्रिम राशि में से भुगतान करेंगे और केंद्राधीक्षक नियमानुसार खर्च की राशि रुपए पंजीकृत परीक्षार्थियों को कंटिजेंसी राशि के व्यय के लिए एक उपयोगिता प्रमाण पत्र देंगे तथा शेष भुगतान के बिल राशि पर्यवेक्षक को लौटा देंगे। भविष्य के लिए परीक्षा व्यवस्था में सुधार हेतु यदि किसी भी प्रकार का सुझाव हो तो कृपया समन्वयक PTT pre BA BEd BSc BEd 2020 को भेजने का श्रम करवाएं। PTT pre BA BEd BSc BEd परीक्षा 2020 पूर्ण खर्च का समेकित ब्यौरा आपको इस प्रपत्र में बनाना है। इस प्रपत्र की तीन प्रतियां आपको बनानी है। केंद्राधीक्षक, अतिरिक्त केंद्राधीक्षक और वीक्षकों का बिल, वीक्षकों के ड्यूटीज स्टेटमेंट की दो प्रतियां, लिपिक और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के बिलों की दो प्रतियां और अन्य खर्च केंद्र पर चार्जेस, कंटिजेंसी खर्च, केंद्राधीक्षक के प्रमाण पत्र की दो प्रतियां के हिसाब से ये बनेगा। इसमें केंद्राधीक्षक का परिश्रमिक नाम, दिन, कार्य और राशि, वीक्षकों की संख्या, परिश्रमिक दर रुपए, लिपिकों की संख्या, प्राथमिक दर रुपए, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की संख्या और प्राथमिक कंटेंजेंसी भी है, केंद्र के चार्जेस यदि कोई हो तो इनका कुल योग एक से छः, एक से आठ तक वाले कॉलम्स का कुल व्यय शब्दों में केंद्र को प्रदत्त की गई राशि, आय, डुप्लीकेट प्रवेश पत्र, कुल योग दस और ग्यारह का और पुनः लौटाई गई राशि, देय राशि। प्रमाणित किया जाता है कि केंद्राधीक्षक, अतिरिक्त केंद्राधीक्षक, वीक्षक, लिपिक और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों का ड्यूटीज का मानदेय, अन्य खर्च है, केंद्र चार्जेज और कंटेंजेंसी खर्च समन्वयक PTT pre B A B Ed B S C B Ed दो हज़ार बीस के निर्देशानुसार किया गया है। दिनांक और इस पर केंद्र अधीक्षक के हस्ताक्षर होंगे। रुपए के भुगतान हेतु प्रमाणित किया जाता है। केंद्र जो ये जो प्रपत्र है इसको जो आपके पास सेंटर ऑब्जर्वर लगा रखा है उसके पदनाम सहित उसको वेरीफाई भी कराना है। इस पर ऑब्जर्वर के भी साइन होंगे। अब पीटीईटी प्री बी एड केंद्र अधीक्षक और केंद्र पर्यवेक्षक द्वारा केंद्राधीक्षक, जिला पर्यवेक्षक, समन्वय प्रतिनिधि को सौंपी जाने वाली सामग्री, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। कल मैडम इसके बारे में पूछ भी रहे तो, तो ये पैकेट आपको बनाने हैं। पहला जो पैकेट है वो लिफाफा बनाते समय यदि किसी भी आइटम या मटेरियल के एक से अधिक पैकेट या लिफाफे बनते हों तो उन पर नंबर लिखेंगे और नंबर इस प्रकार लिखेंगे कि यदि दो पैकेट हों तो पहले पैकेट पर एक बटावा दो और दूसरे पे दो बटावा दो, इस प्रकार चार हैं तो एक बटावा चार, दो बटावा चार, तीन बटावा चार और चार बटावा चार लिखना है। दूसरा पैकेट सही गैस से पैक किया गया हो, सही प्रकार से पैक किया गया हो तथा आवश्यक हो तो उसे सील भी करें। सभी पैकेटों और लिफाफों पर पेन से स्पष्ट अक्षरों में एड्रेस स्लिप से वांछित सूचना जिसमें सबसे पर सबसे पहले लिफाफे पर रखी जा रही है। लिफाफे में रखी जाएगी सामग्री का नाम लिखना है, सामग्री का विवरण लिखना है, केंद्र का कोड लिखना है, केंद्र का नाम लिखना है, शहर का नाम लिखना है और अन्य विवरण यदि कोई लिखा हुआ हो तो वो भरना है। पैकेट्स बनेंगे लिफाफे बिंदु संख्या एक से चौदह के अनुसार बनेंगे। सबसे पहला जो पैकेट बनेगा हमारा, उस पहले पैकेट में परीक्षार्थियों द्वारा उपयोग में ली गई उत्तर पत्रक OMR sheet roll number wise जमानी है तथा कपड़े में दोनों तरफ गत्ता आपको उपलब्ध करा दिया गया है, गत्ते में पैक करके सील करनी है। केंद्राधीक्षक ये भी सुनिश्चित करते हैं कि केंद्र की समस्त परीक्षार्थियों की समेकित अनुपस्थिति हिसाब पत्रक कंसोलिडेटेड एब्सेंटीज स्टेटमेंट की एक प्रति इस पैकेट में रखनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे इम्पोर्टेंट परीक्षा के आयोजन का और परीक्षा का जो मूल्यांकन है वो इसी पे डिपेंड कर रहा है, इसलिए इस पैकेट को बहुत सावधानी पूर्वक बनाएं। दूसरा, परीक्षार्थियों का जो उपस्थिति पत्रक है वो एक बड़े लिफाफे में बनेगा। तीसरा, केंद्र के परीक्षार्थियों का समेकित अनुपस्थिति हिसाब पत्रक एक प्रति पृथक से लिफाफे में पैक हो और अनुपस्थिति के लिए प्रेषित ओएमआर का लिफाफा पृथक से गत्ता लगाकर पैक कर भिजवाएं। केंद्राधीक्षक की रिपोर्ट केंद्र पर नियुक्त पर्यवेक्षक की रिपोर्ट अभ्यर्थियों के द्वारा उपयोग में ली गई क्वेश्चन बुकलेट के अनुक्रमांक अनुसार जमी हुई हो तथा पैक की हुई हो, पैकेटों पर पेन से स्पष्ट अंकों में एड्रेस स्लिप पर वांछित विवरण लिखा हुआ हो, जहाँ तक संभव हो तो इस हेतु उन्हें बॉक्सेस को प्रयुक्त करें जिसमें प्रश्न पुस्तिकाएँ केंद्र को दी गई है। वे बॉक्सेस जिनमें आपको क्वेश्चन बुकलेट मिलेगी उन्हीं में वापस उनको पैक कर लें, इसलिए उन बॉक्सेस को ख़राब नहीं करें। अनुचित साधनों की रोकथाम के करने वाले अभ्यर्थी की प्रश्न पुस्तिका, क्वेश्चन बुकलेट और ओएमआर तथा इससे संबंधित भरा हुआ प्रपत्र एक ही साथ में सील करना है, उस लिफाफे को पैक हो। यदि ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या एक से अधिक हो तो हर अभ्यर्थी के लिए अलग अलग पैकेट बनाएँ तथा सभी पैकेटों को एक पैकेट बड़ा लिफाफा में डालकर पैक करें तथा उस पर केवल केसेस की संख्या सहित विवरण लिखें। प्रश्न पत्र, प्रश्न पुस्तिकाओं, क्वेश्चन बुकलेट के समेकित हिसाब का प्रपत्र आठवें लिफाफे में और नौवें अभ्यर्थियों द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन यदि कोई हो तो उसका विवरण नौवें में और दसवें में केंद्र पर नियुक्त केंद्राधीक्षक, अतिरिक्त केंद्राधीक्षक, वीक्षक से संबंधित आदि के परीक्षा में नहीं बैठने के घोषणा पत्र का लिफाफा है। ग्यारहवें में ड्यूटी चार्ट की एक प्रति सहित अभ्यर्थियों की कक्षावार बैठक व्यवस्था बनानी है तथा अनुपस्थित पत्रक रखना है। और बारहवें में अप्रयुक्त प्रश्न पुस्तिकाएँ, अनयूज क्वेश्चन बुकलेट का उत्तर पत्रक ओएमआर सीट क्रमानुसार ये सीरियली जमनी है, जमी हो तथा पैक हुई पैकेट पर एड्रेस टैग की स्पष्ट वांछित सूचना लिखनी है। तेरहवें में केंद्र पर खर्चे का हिसाब है, इससे निकल निम्नलिखित प्रपत्र या सामग्री एक खुले लिफाफे में रखें। केंद्र पर कार्यरत केंद्राधीक्षक, अतिरिक्त केंद्राधीक्षक, पर्यवेक्षक, वीक्षकगण, कार्यालय व सहायक कर्मचारियों की ड्यूटी चार्ट, उपरोक्त भुगतान से संबंधित दो प्रतियों के हस्ताक्षरित परिश्रमिक बिल वाउचर, केंद्र पर नियमानुसार सेंटर चार्जेज या कंटिजेंसी के खर्चे से संबंधित प्रपत्रों में ब्यौरा, बिल वाउचर, रसीदें और केंद्राधीक्षक के प्रमाण पत्र सहित डुप्लीकेट प्रवेश पत्र जारी करने से प्राप्त राशि का विवरण यदि कोई हो तो, और लास्ट में बची हुई सामग्री रोल लिस्ट है या अप्रयुक्त जो काम में नहीं ली गई है उसका एक चौदह नंबर का लिफाफा बनेगा। नेत्रहीन परीक्षार्थियों के श्रुति लेखन का एक प्रपत्र है। इसमें यदि कोई नेत्रहीन परीक्षार्थी आपको परीक्षा केंद्र पर परीक्षा देने के लिए उपस्थित होता है तो वो अपने साथ श्रुति लेखक स्वयं लाएगा। उसमें से ये घोषणा लेनी है कि मैं पुत्र पुत्री, उसका रोल नंबर, निवासी, निम्नानुसार प्रतियोगिता में नेत्रहीन हूँ, इसका प्रमाण पत्र जिले के मेडिकल ऑफिसर द्वारा दिया गया होगा और प्रमाण पत्र इसके साथ संलग्न करेगा। सूरती लेखक को जिसको नियुक्त करेगा उसका विवरण है, स्वयं का उसका नाम है। लेकिन ये सूरती लेखक आपको ये सुनिश्चित करना है कि उसकी शैक्षणिक योग्यता दसवीं और बारहवीं परीक्षा से अधिक नहीं हो। यदि वह फोर वर्षीय पाठ्यक्रम में बैठ रहा है तो उस सूरती लेखक की जो योग्यता दसवीं पास ही हो और दो ईयर वाले एग्जाम में बैठ रहा है बीएड वाले में, तो उसकी बारहवीं पास हो सकती है। मैं जानता हूँ, जानती हूँ कि केंद्राधीक्षक सूरती लेखक के लिए जो स्वीकृति दी गई है वह पूर्णतया अस्थायी है। यदि मेरा द्वारा दिए गए कथन असत्य पाए जाएँ तो मेरी परीक्षा को बिना किसी कानूनी कार्रवाई के समन्वयक PTET, pre B A B Ed, pre B S B S C B Ed परीक्षा 2020 को निरस्त करने का अधिकार होगा। यहाँ पर उसके अंगूठे का निशान भी लेना है और छात्र छात्रा का नाम लिखना है और रोल नंबर लिखना है। सूत्री लेखक के लिए भी ये नीचे इसी प्रकार की घोषणा है और उस पर सूत्री लेखक के लास्ट में हस्ताक्षर कराना है जिसके केंद्र अधीक्षक के द्वारा वेरीफाई किया जाना है। अनफेयर मीन्स यदि कोई बनता है तो उसकी रिपोर्टिंग ये इस प्रपत्र में देनी है। Form for reporting unfair means cases, ये हर एक सीट जो है हर कैंडिडेट के अलग बनानी है आपको। फिर सेंटर को रिपोर्ट ऑफ सेंटर सुपरिटेंडेंट और ऑब्जर्वर की रिपोर्ट, ये एक इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसको भी मैं डिटेल में पढ़ लेता हूँ आपके समक्ष। यहाँ पर केंद्र का कोड लिखना है, सेंटर का नाम लिखना है, रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स का नाम है, number of the present candidates, number of the absent candidates, number of unfair means, if special events कोई आकर होती है तो उसको यहाँ मेंशन करना है और इसके लिए क्या सजेशंस आप देना चाहेंगे उसको यहाँ लिखना है। Signature of the centre superintendent और ऑब्जर्वर के यहाँ सिग्नेचर होंगे, उनका पूरा नाम लिखा जाना है, उनके डेजिग्नेशन लिखना है, केंद्राधीक्षक हैं या पर्यवेक्षक हैं, मोबाइल नंबर और यहाँ कंप्लीट उनका एड्रेस लिखना है। इस प्रकार ये जो बुकलेट थी उस बुकलेट की सारी जानकारी मैंने आपके समक्ष रख ली है। अब ये बुकलेट कुछ पुरानी थी, इसलिए इसमें कुछ संशोधन जो हुए हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या-क्या संशोधन पुराने हिसाब से जो बुकलेट थी उसमें किए गए हैं या उनके बारे में आपको ध्यान में रखना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा मेरे को ढूँढने में, प्लीज़ सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस। जी समन्वयक साहब जीपी सिंह जी के द्वारा भेजे गए ये विशेष सूचना है। इन बिंदुओं पर आपको विशेष ध्यान देना है। क्वेश्चन बुकलेट में परीक्षा की तिथि 16 अगस्त अंकित है, जो अब चेंज परिवर्तित होकर के 16 सितंबर हो गई है और फोर ईयर कोर्स की परीक्षा मॉर्निंग में है और टू ईयर कोर्स की परीक्षा सायकालीन पारी में होगी। दूसरा, प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर एक केंद्र पर्यवेक्षक नियुक्त किया जा चुका है। प्रत्येक 10 परीक्षा केंद्रों पर एक फ्लाइंग दस्ता बनाया जाना है। तो हमारे एक में 9 ही है परीक्षा केंद्र है और दूसरे में 11 है, इसलिए हमें एक्स्ट्रा फ्लाइंग इसमें नहीं मिली है। फ्लाइंग जो भी लिखी है माननीय जिला कलेक्टर महोदय के द्वारा नियुक्त की जा चुकी है।
परीक्षा केंद्रों की प्रोफाइल में बैंक का जो है डिटेल जरूर चेक कर लें। प्रत्येक जिले की परीक्षा सामग्री के लिए संग्रहण केंद्र की स्थापना उस जिले का सबसे बड़ा राजकीय महाविद्यालय होगा। हमारे जिले राजसमंद में सेठ रंगलाल कोठारी राजकीय महाविद्यालय राजसमंद संग्रहण केंद्र के रूप में स्थापित किया जा चुका है और उन महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर रचना तेलंग को अतिरिक्त समन्वयक पीटीटी परीक्षा 2020 के लिए लगाया गया है। इसलिए संग्रहण परीक्षा समाप्ति के पश्चात आपको सामग्री राजकीय महाविद्यालय राजसमंद में ला करके जमा करानी है। कोविड नाइन्टीन की पालना प्रत्येक जिला स्तर पर प्रशासन के माध्यम से की जाना सुनिश्चित करें। इस हेतु माननीय जिला कलेक्टर महोदय ने आयुक्त नगरपालिका साहब को ये इस आशय के आदेश प्रसारित कर दिए हैं कि सभी केंद्रों पर सैनिटाइजेशन होगा और सैनिटाइजेशन का आदेश जो है आपको सामने स्पष्ट प्रस्तुत कर चुके हैं और जिला कलेक्टर महोदय द्वारा ये इस, इस आशय के आदेश जो है प्रसारित कर दिए जा चुके हैं। प्रश्न पत्र बुकलेट साढ़े सात बजे तक और साढ़े डेढ़ बजे तक परीक्षा केंद्र पर पहुंचना है। प्रश्न पत्र बुकलेट ये हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है। प्रश्न पत्र बुकलेट साढ़े साढ़े सात बजे तक मॉर्निंग में और डेढ़ बजे परीक्षा केंद्र पर पहुंच जानी है। इसलिए सभी ऑब्जर्वर साहबान से निवेदन है कि प्रातः साढ़े छः बजे प्रातः की पारी में जिनकी ड्यूटी है वो साढ़े छः बजे ट्रेजरी कार्यालय के बाहर उपस्थित हो जाएं और सायकालीन पारी वाले जो पर्यवेक्षक हैं वो साढ़े बारह बजे ट्रेजरी के बाहर उपस्थित हो जावें ताकि उन्हें प्रश्न पत्र सौंपे जा सकें। और यदि संभव हो तो प्रत्येक पर्यवेक्षक अपने साथ अपने केंद्र के जो केंद्राधीक्षक हैं उनको भी साथ लेकर के आवें। निरंतर केंद्राधीक्षकों और पर्यवेक्षकों के संपर्क में रहें। ये पाँच सात पॉइंट इम्पोर्टेंट नए आए थे जिनके बारे में मैंने आपको अवगत करा दिया है। प्रपत्रों में और बुकलेट में लिखी हुई सूचना का अक्सर से सबसे पालन किया जाए। यद्यपि इस प्रशिक्षण में इनके बारे में मैंने आपको शब्द टू शब्द डिक्टेट करा दिया है या पढ़ के सुना दिया है, फिर भी आपको अक्सर से इनका पालन करना है। थोड़ी सी जानकारी और यदि है तो मैं दे देता हूँ आपको। आपके किट में अलग-अलग कलर के लिफाफे उपलब्ध कराए गए हैं और उन लिफाफों में जो सामग्री पैक की जानी है उसका ध्यानपूर्वक अध्ययन कर लें और ध्यानपूर्वक अध्ययन करने के पश्चात जिस कार्य के लिए जो लिफाफा नियुक्त किया गया है उसी लिफाफे में सामग्री लिखें। इसके अलावा आपको 500 सौ एम एल सैनिटाइजर की दो दो बोतलें प्रत्येक केंद्र पर दी जाएंगी। कंटिजेंसी का जो रुपया लग गया था टेन प्लस टू है तो उसको टेन प्लस थ्री कर दिया गया है। प्रत्येक केंद्र पर लगने वाला जो पुलिस स्टाफ है उस पुलिस स्टाफ को जो है भुगतान किया जाना है दो इंटू दो के हिसाब से। नगर निगम द्वारा सैनिटाइजेशन के लिए आदेश किए जा चुके हैं। यदि किसी केंद्र पर सैनिटाइजेशन नहीं हुआ हो तो केंद्राधीक्षक महोदयों से निवेदन है कि वे आयुक्त साहब से एक बार, नगर पालिका आयुक्त साहब से एक बार संपर्क कर लें और आदेश के प्रति आपको उपलब्ध करा दी गई है, उस आदेश का हवाला देते हुए साहब से निवेदन कर लें कि साहब हमारे यहाँ सैनिटाइजेशन की आवश्यकता है और सैनिटाइजेशन किया जाए। इस प्रकार हमारा प्रशिक्षण परीक्षा के आयोजन हेतु नोडल ऑफिसर साहबान की भी नियुक्ति की जा चुकी है। एडीएम साहब शायद हमारे नोडल्स के रूप में नियुक्त किए गए हैं। हम सब उनके निर्देशन में कार्य करेंगे। इसका जो, इस आशय का जो आदेश है वो भी साहब के द्वारा जिला श्रीमान जिला कलेक्टर महोदय द्वारा प्रसारित किया जा चुका है। उक्त परीक्षा के सफल संचालन हेतु श्री राकेश कुमार जी अतिरिक्त जिला कलेक्टर राजसमंद को नोडल अधिकारी नियुक्त किया जा चुका है। इन सब व्यवस्थाओं को ध्यान में दृष्टिगत रखते हुए हमें अनुशासन में रहते हुए को सैनिटाइजेशन करवाने के साथ साथ प्रत्येक जो परीक्षार्थी है मास्क लगा के आएगा तो ही परीक्षा में उसे अनुमत करना है। और पानी की वैसे तो मास्क है और पानी की बोतल है और सैनिटाइज़र साथ लाने के लिए परीक्षार्थी को निर्देशित किया गया हुआ है, लेकिन मास्क उसके मुंह पर लगा हुआ अत्यंत ज़रूरी है। सोशल डिस्टेंसिंग का पूरी पूरा ध्यान रखा जाए और परीक्षा को संपोषित करने संपादित कराने में आपका सहयोग का सहयोग अपेक्षित है। मैं आशा ही नहीं और आपसे अपेक्षा भी करते हैं, हमें आपकी कार्य क्षमताओं पर पूरा भरोसा है। आप समय पर बद्ध कार्यक्रम के अनुसार अनुशासन में रहते हुए और सभी नियमों की पालना कराते हुए परीक्षा को संपादित करवा लेने में सक्षम होंगे, ऐसी आशा है। आप सभी इस कार्यक्रम में पधारे, इसलिए आपका हृदय से आभार और सादर प्रणाम सभी को।